बॉलीवुड एक्ट्रिसिस अपने किर्दार के लिए कड़ी मेहनद करती है पहनावे से लेकर बॉडी तक उन्हें कई बदलाव करने पड़ते हैं कभी बतला होना पड़ता है तो कभी अपने वजन को बढ़ाना पड़ता है कई बार तो उन्हें परदे पर ऐसे काम करने पड़ते हैं जिसके बारे में वो अपनी असल जिंदिगी में सोच भी नहीं सकते नमस्कार मैं हूँ प्रियांका बिस्वास और आज मैं आपको बताने वाली हूँ ऐसी actresses के बारे में जिन्होंने अपनी किरदार में जान डालने के लिए अपने बालो तक की कुर्बानी देदी थी बॉलिवोड में अपनी फिटनेस के लिए मश्भूर शिल्पाशेटी ने The Desire फिल्म में अपने बालो की कुर्बानी दी थी उन्होंने यह लुक प्रोस्थेटिक मेकप के जरीए अचीफ किया था प्रियांका चोप्रा बॉलिवूट के देसी गर्ल प्रियांका चोप्रा भी बड़े परदे पर अपने सिर के बाल मुनवा चुकी है प्रियांका चोपरा ने मेरी कॉम के जीवन पर आधारित फिल्म मेरी कॉम में उनका किर्दार निभाया था इस रोल के लिए देशी गर्ड ने बहुत महनत की अक्टरस इसमें अपने बिना सिर के बालों के नजर आई थी अनुश्का शर्मा अनुश्का शर्मा भी अपने किर्दार के लिए गंजी हो चुकी है फिल्म एदिल है मुश्किल में उन्होंने एक कैंसर पेशन का किर्दार निभाया था जिसको रियल लुक देने के लिए अनुश्का शर्मा ने अपने बाल तक मुणवा लिये थे शबाना आजमी बॉलिवूड के दिगज अभी नेतरी शबाना आजमी अपनी बहतनी निताकारी के लिए जानी जाती है शबाना आजमी अपने किर्दार के लिए किसी भी हद तक जा सकती है उन्होंने फिल्म वाटर के लिए ये लुक अचीव किया था Liza Ray अक्ट्रिस लीजा रे फिल्म वाटर में इस लुक में नजरा चुकी है फिल्म का हिस्सा बनते ही लीजा ने भी अपने बाल मुनवा डाले थे तन्वी आजमी डारेक्टर संची लीला भनसाली की फिल्म बाजी राउमस्तानी में तन्वी आजमी ने एक मराठा विद्वा की भूमिका निभाई उन्होंने इस किरदार को जिवान त्रूम देने के लिए अपने बाल वास्तव में मुनवा दिये थे अंत्रा माली अमोल पारेकर की फिल्म एंट वनस अगेन के लिए अंत्रा माली ने भी अपना सिर मुनवा लिया था फिल्म में उन्होंने सिक्किम की एक साधू का किरदार निभाया था तो ये थी कुछ आक्ट्रिस जिन्होंने अपने किर्दार में जान डालने के लिए अपने बाल तक मुनवा दिये थे फिलाल इस वीडियो में इतना ही ऐसी ही और अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें टोकोफीड एंटेटेटमेंट